हेलो डियर स्टूडेंट, आपके लिए मैं आज लेकर आया हूं टेस्ट योर एबिलिटी। 25 मिनट का टाइम है। ये क्वेश्चन LIMIT AND CONTINUITY पे है और बेसिकली इसको मैंने सेट 4 डाला है, 5 क्वेश्चन है इसमें। मैं आपको एक एक करके क्वेश्चन दिखा दूंगा, ठीक है। आपके पास 25 मिनट है, आप एक बार क्वेश्चन देख लो, स्क्रीनशॉट लेना है ले सकते हैं। इस क्वेश्चन को अगर आप 25 मिनट में सॉल्व कर लेते हैं तो आप समझिएगा कि आपका जो प्रिपरेशन है सही डायरेक्शन में जा रहा है। चलिए, फर्स्ट क्वेश्चन है दिस वन, राइट। क्वेश्चन लिखा हुआ है यहाँ पे, मैं कुछ एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, बस क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। सेकेंड क्वेश्चन है दिस वन, थर्ड क्वेश्चन है दिस वन, फोर्थ क्वेश्चन है this one and fifth and last question है दिस वन। इसका जो भी ऑप्शन आता है, ठीक है, इस सारे ऑप्शन को, 5 क्वेश्चन को सॉल्व कर 25 मिनट के टाइम फ्रेम में सॉल्व करके आप Comment Box में बताएं। ये एक्चुअली आपका रियल टेस्ट हुआ कि आपका प्रिपरेशन किस डायरेक्शन में जा रहा है और ये सारे क्वेश्चंस IIT JEE के लेवल का क्वेश्चन है। सो, आप अपना टेस्ट स्टार्ट कीजिए और मैं अपना वीडियो स्टार्ट करता हूं। जब आपका टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा तो आप रिज्यूम कर सकते हैं वीडियो को और वीडियो को देख सकते हैं इसके सॉल्यूशन के लिए, राइट। तो स्वागत है सभी का Ramanujan school of studies, Raman, Ramanujan school of studies zero to infinity में मैं दिवाकर भगत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। सो क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे कि लेट, मान लेते हैं कि f x is equal to, यहाँ पे function है, ठीक है, और ये जो function डिफाइन है ये अलग अलग डोमेन में डिफाइन है, ठीक है। So f x is equal to minus two sine x है। कब है? जब यहाँ पे डोमेन क्या गिवन है इसका, माइनस टू साइन एक्स का domain x is less than see here minus pi by two. इस डोमेन में जो function की वैल्यू है माइनस टू साइन एक्स है। इस अच्छा इसी function का जब डोमेन चेंज हो जाता है, दैट इज अगर माइनस पाई बाई टू से x बड़ा हो और छोटा हो प्लस पाई बाई टू से, तब इसका function का डेफिनेशन जो है a sine x plus b हो जाता है। और जब ये x is greater than equal to pi by two हो तब इस function का डोमेन cos x हो जाता है, ठीक है। इस तरह से function डिफाइन है। क्या रहा है, the value of a and b so that f x is continuous everywhere. तो कह रहा है कि आ, क्या होगा वैल्यू a और b का जिसके कारण जो गिवन function है वो मतलब पूरे रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस होगा। तो आप ध्यान से देखिए, जो डेफिनेशन में है उसमें हमारे पास साइन एक्स और कॉस एक्स का function है, और हमें पता है कि everywhere sine x and cos x क्या होता है, कॉन्टिन्यूस होता है, रियल होता है, मतलब रियल नंबर नाइन पे कोई भी एंगल होगा तो जो डोमेन होता है साइन एक्स का और कॉस एक्स का वो रियल नंबर होता है। सो ये हमेशा कॉन्टिन्यूस होगा। बट जब यहाँ पे ये डोमेन डिफाइन कर दिया तो हमें क्या करना होगा कि इस डोमेन के पॉइंट पे जहाँ पे ये ट्रांजिशन पॉइंट होता है, that is minus pi by two पे डेफिनेशन चेंज हो रहा है और प्लस पाई बाई टू पे यहाँ पे डेफिनेशन चेंज हो रहा है, और माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में function का दूसरा डेफिनेशन है। तो इन सारे पॉइंट पे हमें क्या करना होगा, हमें चेक करना होगा इसका कॉन्टिन्यूटी कि ये function कॉन्टिन्यूस है या नहीं है। ठीक है, एक बार जब हम चेक कर लेंगे कॉन्टिन्यूस है तो उसके बाद कॉन्टिन्यूटी के हिसाब से जो हमारे पास किस तरह से हम चेक करते हैं कॉन्टिन्यूस को वो भी मैं बताऊंगा। उसके हिसाब से हमें इक्वेशन बनेगा ए और बी में, और वहां से हमें इक्वेशन ए और बी को सॉल्व करके आंसर निकालना होगा। ओके, सो देखिए स्टार्ट करते हैं। F x is minus two sine x, so we can write. अच्छा एक चीज और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि अगर कोई function क्या होता है कॉन्टिन्यूस होगा तो उसके लिए क्या करना होगा, हमारे पास limit x tends to a plus is equal to limit x tends to a minus is equal to function value of function at a. ये हमें देखना होगा, मतलब left hand limit, right hand limit और function का वैल्यू उस पॉइंट पे, ये तीनों अगर इक्वल होगा तो हम कहेंगे LIMIT हमारा कॉन्टिन्यूस, LIMIT हमारा एग्जिस्ट करेगा, LIMIT होगा तो function हमारा कॉन्टिन्यूस होगा। ओके, सो पहला हम डेफिनेशन लेते हैं एफ एक्स कितने, किसके लिए, minus x less than equal to minus pi by two. So limit x tends to कहाँ लेना है हमें, माइनस पाई बाई टू, ठीक है, और इससे छोटा है, सो हमें जैसे ये माइनस पाई बाई टू है, suppose minus pi by two, ठीक है, तो इससे छोटा है तो हमें इस तरफ से प्रोसीड करना होगा माइनस पाई बाई टू से, सो माइनस यहाँ पे लगाना होगा, that is minus sign is indication of left hand limit. So left hand limit is minus two sine x. Okay, और अगर हम यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू पुट करें तो ये हो जाएगा minus two into sine x के जगह minus pi by two, sine minus pi by two is minus sine pi by two, so minus minus plus two sine pi by two, और sine pi by two is equal to one, so two into one is equal to one. So left hand limit at x is equal to minus pi by two is one, right. Similarly हमें क्या निकालना होगा, limit x tends to minus pi by two प्लस, अब हमें क्या देखना है, राइट हैंड LIMIT, मतलब हमारा जो x है इस तरह से प्रोसीड करेगा। So this is a sine x plus b, so we can write here a sine x plus b. So a sine minus pi by 2, so this is minus 1, sine minus pi by 2 is minus 1, limit की वैल्यू पुट कर रहे हैं, plus b, so this is equal to minus a plus b. Okay, ये हो गया लेफ्ट हैंड LIMIT और राइट हैंड LIMIT. और हमें यहाँ पे f minus pi by two को देखना होगा कि f minus pi by two कितना होगा। तो ये हमारा फर्स्ट यहाँ पे इक्वालिटी का साइन है, तो ये वाला डेफिनेशन यूज करेंगे। So this is minus two sine minus pi by two, so we have minus, uh, two into minus one, so this is equal to two. So यहाँ पे भी करेक्ट कर लेंगे, minus two sine pi by two is one नहीं, यहाँ पे टू हो जाएगा। ओके, सो चूंकि ये सारे LIMIT यहाँ पे हमें क्या करना है, कॉन्टिन्यूस, तो ये सारे इक्वल होने चाहिए। So we can equate all them. So minus a plus b, that is left hand limit is equal to right hand, uh, right hand limit is equal to left hand limit 2 is equal to function, uh, the value of function at x is equal to minus pi by 2, so this is equal to 2. So हमारे पास एक इक्वेशन बन गया minus a plus b is equal to 2. Suppose this equation is named as 1, ये इक्वेशन हमने 1 किया इसको, ठीक है। अब हमने माइनस पाई बाई टू पे देख लिया, अगर अब हम प्लस पाई बाई टू पे देखें, यहाँ देखिए प्लस पाई बाई टू पे LIMIT को एग्जिस्ट कर सकते हैं, और तो यहाँ पे कंटिन्यू, कंटिन्यूस होने के लिए एग्जिस्ट होना पड़ेगा, तो यहाँ पे हमें एक और इक्वेशन बनेगा। So further we can write here limit x tends to see here limit x tends to pi by two, और ये हम माइनस लेंगे, सो ये वाला पाई बाई टू माइनस मतलब पाई बाई टू से लेफ्ट हैंड साइड से जाएगा, लेस देन है, तो हमारा डेफिनेशन क्या हो जाएगा, a sine x plus b. So we can write here a sine x plus b, limit को पुट कर देंगे, so this is a sine pi by two, okay, plus b. So इसका वैल्यू हो गया हमारा sine pi by two is equal to, uh, one, so this is a plus b. अब हमें limit x tends to pi by two plus that is right hand limit को देखना होगा, और राइट हैंड LIMIT क्या हो जाएगा, x is greater than equal to two pi by two के लिए, तो ये कॉस एक्स हो जाएगा। So we can write here this is equal to cos x, see here cos x, definition में यही है, यहाँ पे cos x है, so we can write here cos x. So we have जो LIMIT आएगा cos pi by two and cos pi by two का जो वैल्यू होता है ज़ीरो, और f pi by two function का जो वैल्यू पाई बाई टू पे होगा, ध्यान से देखेंगे यहाँ इक्वालिटी का साइन है, यहाँ पे x is greater than equal to pi by two, so this is cos x, so we can write here cos pi by two, so cos pi by two and cos pi by two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। चूंकि पाई बाई टू पे हमें LIMIT क्या करना है, एग्जिस्ट करना है, so we can write here limit x tends to pi by two minus is equal to limit x tends to pi by 2 plus this is equal to f pi by 2. Hence we can write here a plus b, चूंकि limit x tends to pi by 2 minus a plus b, so this is equal to 0. इस इक्वेशन को हम कहेंगे इक्वेशन सेकंड, ठीक है। अब हमारे पास तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं a is equal to minus b, equation second का दूसरा फॉर्म हो गया ये। अब पहला इक्वेशन क्या कह रहा है, यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे निकला था minus a plus b is equal to two, so minus a is equal, minus a, a is equal to minus b कर सकते हैं यहाँ पे, तो इसमें हम पुट कर सकते हैं a is equal to minus b, so we can write here, see here equation क्या था हमारा, minus a plus b is equal to two, so minus a minus a plus b is equal to two. चलिए ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, इस दोनों इक्वेशन को ऐड कर लेते हैं, पुट भी कर सकते हैं ऐड भी कर सकते हैं। अगर फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन को ऐड करेंगे so two b is equal to one, hence b is equal to one, ठीक है। तो b का वैल्यू कितना आ गया हमारे पास, वन आ गया। ओके, नाउ हमें क्या करना होगा, अब b का वैल्यू यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। So we have a is equal to c here, that implies यहां से अगर पुट करेंगे so a is equal to minus one. Okay, तो a की वैल्यू क्या हो गया हमारे पास, minus one. So we can write here answer में a is equal to minus one and b is equal to plus one. तो ये वैल्यू होगा a प्लस बी का। क्या a is equal to minus one, b is equal to plus one दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसे भी सेटिस्फाई कर रहा है और इसे भी सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो अगर a का वैल्यू माइनस वन और b का वैल्यू प्लस वन होगा तो हमारा LIMIT जो आएगा, ये function जो होगा थ्रू आउट कॉन्टिन्यूस होगा, right. So a is equal to minus one and b is equal to plus one, हम लोग ऑप्शन सी में देख रहे हैं, सो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, काफी टाइम लग गया इस क्वेश्चन में। चलते हैं नेक्स्ट, थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन है और ये, अ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है IIT JEE के लिए। आप स्पीड में बनाएंगे तो जल्दी जल्दी हो जाएगा, अ, समझाने में टाइम लग जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
बहुत ही शानदार QUESTION है और ये बहुत ही जल्दी होने वाला QUESTION है, ठीक है। सो, यहाँ पे अगेन हमें फाइंड करना है limit. So f x is equal to ten, यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर ई स्क्वायर है, ओके, ब्रैकेट बंद है, x cube minus ten greatest integer minus e square x cube divide by sine cube x, x does not equal to zero, x zero के बराबर नहीं है, तो जीरो के बराबर नहीं है एक्स, तो एक्स क्या होगा, अगर ये एक्स जीरो के बराबर नहीं है तो या तो एक्स राइट हैंड साइड से limit, अ, जीरो की तरफ मूव करेगा या फिर लेफ्ट हैंड साइड से जीरो की तरफ मूव करेगा। मतलब हमें लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit निकालना है। The value of f zero for which f x is continuous, मतलब लेफ्ट हैंड limit और, अ, राइट हैंड limit ये दोनों हमें निकालना होगा। अगर ये दोनों इक्वल होगा तो वो एफ जीरो के बराबर होगा। ओके, सो बेसिकली हमें limit क्या निकालना है यहाँ पे, x tends to zero. So we can write here limit x tends to zero f x is equal to, अब ध्यान से देखेंगे यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, limit x tends to zero ten. अब ई स्क्वायर की बात करते हैं। देखिए ई का जो वैल्यू होता है ये हमारा exponential e to the power one का पा-, आता है। सो ई का वैल्यू जो होता है हमारे पास this is equal to two point seven one eight two और आगे भी ये चलता चला जाता है नंबर। अगर यहाँ पे क्या गिवन है e square, so we have to write here e square. So e square का जो वैल्यू होगा ध्यान से देखेंगे दिस इज सेवन पॉइंट थ्री एट, ई की वैल्यू आपको याद होना चाहिए और ये आगे चला जाएगा, ठीक है। सो अगर यहाँ पे फर्स्ट वाले function में ई स्क्वायर है तो greatest integer of e square कितना हो जाएगा बच्चों, this is equal to seven. So e square यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर है, so we have to write here seven x cube minus, यहाँ पे माइनस ई स्क्वायर है, चूंकि e square minus seven point three eight है, so minus e square minus seven point three eight और ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस, अ, ये हो जाएगा ई, अ, माइनस ई स्क्वायर अगर करेंगे तो ये माइनस साइन यहाँ पे लग जाएगा और ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू निकालेंगे तो ये माइनस एट हो जाएगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है, अ, greatest integer which is less, अ, अगर x ग्रेटेस्ट इंटीजर में तो x का वो वैल्यू जो x से जस्ट छोटा हो और वो इंटीजर हो। सो यहाँ पे, अ, माइनस टेन है तो माइनस एट आ जाएगा, so we can write here minus ten into e square की जगह minus eight x cube divide by sine Q x. Okay, अब tan minus theta minus tan theta होता है, अब इजी हो गया हमारे पास LIMIT निकालना। So we can write here limit x tends to zero tan seven x cube ये plus tan eight x cube divide by sine cube x. अब इसी का LIMIT निकालना। ओके, जीरो बाई जीरो के फॉर्म में तो बहुत सारा काम कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम डायरेक्ट FORMULA को यूज कर लेंगे। So we can write here limit, बहुत ध्यान से देखना है, x tends to zero tan seven x cube divide by seven x cube into seven x cube. ध्यान से देखेंगे, ऊपर वाले पार्ट में टेन एक्स क्यू में सेवन एक्स क्यू से हमें डिवाइड कर दिया, उतना ही से मल्टीप्लाई करेगा कर दिया यहाँ पर। फिर सेम काम करेंगे, eight x cube into tan eight x cube divide by eight x cube कर दिया। अब यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर में कितना है, sine x cube, so we can write here sine cube x divide by x cube कर देते हैं और यहाँ से मल्टीप्लाई में हम लोग एक्स क्यू कर देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, अब क्या होगा कि ये जो एक्स क्यू है और ये जो एक्स क्यू है कॉमन लेंगे तो एक्स क्यू फैक्टर में आ जाएगा, ये एक्स क्यू इस एक्स क्यू से कैंसिल हो जाएगा। ओके, अब जब ये कैंसिल हो गया, अब डायरेक्ट LIMIT पुट कर देंगे, तो इसका जो वैल्यू है seven into limit ten seven x cube divide by x cube, तो limit x tends to zero, तो ये हो जाएगा हमारा सेवन, पहला वाला पार्ट यहाँ से यहाँ तक, ये LIMIT पुट करेंगे one multiply by seven, similarly seven plus eight, ये वाला पार्ट वन हो जाएगा, बट यहाँ पे आठ से मल्टीप्लाई है, डिवाइड बाय डिनोमिनेटर में ये, limit x tends to zero sine cube x divide x cube करेंगे तो ये हमारा वन हो जाएगा। So eight plus seven this is equal to fifteen, right. तो ये हमारा limit x tends to zero आ गया। इसका, इसमें एक्स टेंड्स टू जीरो जब हम बात कर रहे हैं तो x tends to greatest integer को भी हम लोग कंसिडर कर लिए हैं। सो LIMIT जब अगर हमारा कॉन्टिन्यूस होगा यहाँ पे, इसका मतलब है this must be equal to, किस पे हम चेक कर रहे हैं, x tends to zero, that is x tends to zero भी हो सकता है, ये प्लस, जीरो प्लस भी ले, ले सकते हैं और जीरो माइनस भी हमने एक्सप्लेन कर लिया इस चीज को। So this is equal to f zero, left hand right, left hand limit is equal to right hand limit is equal to function at that value. So f zero is equal to fifteen, option हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही शानदार QUESTION है, ठीक है, IIT JEE के लेवल का QUESTION है। अब आपको पता चल रहा होगा, पहले मैं थ्योरी वाला पार्ट ले रहा था धीरे धीरे कि आपको समझ में आए कॉन्सेप्ट। एक बार जब समझ में आ जाता है तब हम लोग कॉन्सेप्ट को इस तरह से डील करते हैं, QUESTION में कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट QUESTION है, वीडियो थोड़ा सा लेंदी होने वाला है, बट नो, आ, कोई वरी, आ, वरी करने की कोई चीज़, कोई ज़रूरत नहीं है, आ, आप यहाँ पे बहुत कुछ सीख रहे हो। चलिए आगे चलते हैं। ये वाला जो QUESTION है, इस QUESTION को आप खुद से कीजिए, यह QUESTION इजी है, हो जाएगा। यहाँ पे मैं एक हिंट दे देता हूँ। हिंट में क्या है आपके पास कि 1 plus x to the power n is equal to 1 plus n into x plus n into n minus 1 divide by factorial 2 into x square plus n into n minus 1 into n minus 2 divide by factorial 3 x cube plus so on. इस एक्सपेंशन को आपने क्या करना है, यूज करना है। तो यहाँ पे जो हमें एफ एक्स आएगा ये हमारा हो जाएगा 1 plus x to the power one by two minus 1 plus x to the power one by three, ये दोनों इस फॉर्म में एक्सपेंड कर लेंगे। डिवाइड में हमारे पास x है, x कर लेंगे, ठीक है, और एक्सपेंशन करके इसका LIMIT निकाल लेंगे, कंटिन्यूस हो जाएगा। दूसरा मेथड क्या कहता है कि अगर हमें एक्सपेंशन नहीं पता है तो अगर हम कहाँ पे निकालना है, एफ जीरो पे निकालना है, limit x tends to zero f x की बात करें, x tends to zero f x की बात करें तो ये फॉर्म क्या हो रहा है, x tends to zero अगर करेंगे तो ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म में है, कुछ नहीं, आराम से इसका L-HOSPITAL RULE से आप डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं। डिफ्रेंशिएशन करेंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में। चलिए देख लेते हैं, one by two into one plus x to the power n into x to the power one by two minus one आ जाएगा, minus one plus again one by three into one plus x to the power one by three minus one आ जाएगा, और डिवाइड में डिनोमिनेटर वाला पार्ट क्या हो जाएगा हमारा, और डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो 1 हो जाएगा, सो 1 हो गया। अब यहाँ पर आप डायरेक्ट LIMIT को पुट कर सकते हैं, चलिए कर लेते हैं LIMIT को पुट, क्या आ जाएगा इसमें देख लेते हैं, 1 बाई टू इंटू एक्सपेंशन करके आप सॉल्व कर लेना, so 1 plus x tends to zero, so this is 0, क्योंकि ये 0 पुट करेंगे तो 1 plus zero to power of minus half, तो ये इतना ही हो जाएगा, ठीक है, minus one by three, okay, into one plus x, तो 1 plus zero to the power minus two by three, तो ये 1 हो जाएगा। So this is equal to one by two minus one by three, so अगर इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम 6 हो जाएगा, three minus two, so we have one over six, option हमारा ए हो जाएगा। QUESTION ही सॉल्व हो गया, बहुत इजी QUESTION था। आप या तो L-HOSPITAL RULE यूज कर सकते थे, अब एक, एक बार एक्सपेंशन यूज करके देखिए क्या आता है, ठीक है, इजी QUESTION था। चलते हैं नेक्स्ट QUESTION पे।
This question जो है एफ एक्स, ये भी बहुत ही शानदार QUESTION है और आप अगर हो गया होगा ये QUESTION तो प्लीज आप जरूर Comment Box में डालेंगे। यहाँ पे कह रहा है कि function गिवन है, क्या गिवन है? Function f x is equal to two minus one minus x over a tan pi by two into x by a. यहाँ पे x does not equal to a क्यों है यहाँ पे कि अगर x a होगा, ध्यान से देखिए तो यहाँ पे x ओवर a तो वन हो जाएगा, tan pi by two undefined है, और सिमिलरली यहाँ पे x ओवर a वन हो जाएगा, x ओवर a वन हो जाएगा, तो one to the power infinity हो जाएगा। सो यहाँ पे function जो है टेन एक्स का वो डिफाइन नहीं हो रहा है, इसलिए x does not equal to a है। The value which should be assigned for f at x is equal to a so that it is continuous everywhere. Again, x tends to a पे हमें limit निकालना <clears throat> कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। We have fx is equal to this one, so we can write here, अगर log देखिए a to the power x है तो हम यहाँ पे आ, एक function के ऊपर दूसरा function पावर में fx to the power qx है, तो जब भी इस तरह का function आता है तो जनरली हम लोग लॉगरिज्म की यूज करते हैं। So log f x is equal to log ले लेंगे तो हमें पता है कि log m to the power n this is equal to n into log m base e होता है। So we can write here tan pi x divide by 2a into log 2 minus x over a। हमने लॉगरिज्म इसमें ले लिया। ओके, अब हम लोग क्या कर सकते हैं, चूंकि tan pi by x log x है, so we can write it as see here log 2 minus x over a, ठीक है, टेन एक्स को नीचे ले जाके हम लोग लिख सकते हैं cot pi x divide by 2a, cot pi x divide by 2 नीचे ले गया। अब यहाँ पे अगर हम x tends to a put करते हैं, so x log 1, log 1 is equal to 0, x tends to हमें क्या पुट करना है a, so, so log 1 is 0, अगर x tends to a put करेंगे तो ये log 1 हो जाएगा 0, सो ये फॉर्म आ जाएगा हमारा, ध्यान से देखिए, this is ज़ीरो, और अगर हम a पुट करेंगे तो यहाँ पे x is equal to a over pi cot pi by two, cot pi by two is, uh, zero, so ये जीरो बाई जीरो के फॉर्म में है। तो जीरो बाई जीरो के फॉर्म में है तो हम क्या करते करेंगे यहाँ पे L-HOSPITAL RULE को यूज करेंगे। चलिए, सो यहाँ से अगर हम लिख, लिखना चाहें limit x tends to क्या है हमारा, किस पे देखना, a पे, x tends to a log f x. So we have limit x tends to 0, differentiate करेंगे न्यूमरेटर को, so 1 over 2 minus x over a into 2 का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, 0। देखिए जब डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू x करते हैं तो इसमें हमें पहले with respect to 2 minus x over करना पड़ेगा, x ओवर ए, फिर उसको फर्दर डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में, तो ये 0 माइनस 1 ओवर ए हो जाएगा, ठीक है। और कॉट स्क्वायर, कॉट एक्स का जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये हो जाएगा minus cosec square pi x divide by two a, और यहाँ पे हमें पाई ओवर टू ए से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, पाई ओवर टू ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, तो ये हो गया हमारा LIMIT में। Now we can write this as limit x tends to 0। अब पहले नंबर ले लेते हैं, minus one by a, okay, into minus pi over two a, minus minus ये कैंसिल हो जाएगा और ये ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो पाई माइनस ये टू बाई पाई हो जाएगा और, अ, ये आ जाएगा हमारा one over, uh, two, see here one over two minus x over a, और डिवाइड में हमारे पास क्या हो जाएगा cosec square pi x into two a. So we can write here this is, uh, this, uh, can be written as, uh, sine square, sine square pi x over two a. थोड़ा सा लेंदी है, स्पेस भी कम है, आप ध्यान से देखेंगे। अब हमें LIMIT पुट करना है, so we can write here, second slide ले लेते हैं, limit x tends to a, x tends to a log f x, so this is equal to, ये क्या हो जाएगा, पाई बाई टू है तो टू बाई पाई हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे इसको टू बाई पाई, ओके। और यहाँ से देखिए x is equal to a put करेंगे तो वन हो जाएगा, x is equal to यहाँ पे कर लेते हैं one minus one divide by This is one divide by two minus x over a, यही चीज़ है ना, लिख लेते हैं अभी, ठीक है, into sine square pi x क्या है, sine square this is pi x over two a, so pi x over two a. अब अब LIMIT पुट करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा limit x tends to a log f x, so this is equal to two over pi into one over two minus x is equal to a put करेंगे यहाँ पे, limit x tends to a कर लेते हैं यहाँ पे, x tends to ए, तो ये वन हो जाएगा और x tends to यहाँ पे a पुट करेंगे, so we have sine square pi two into a over a, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, so sine square pi by two is equal to one और ये हमारे पास वन हो जाएगा, सो टू ओवर पाई, तो ये आ गया। चूंकि LIMIT लॉग एफ एक्स आया, so f x is equal to e to the power two over pi, ये आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में चलते हैं, देखिए थोड़ा सा लेंदी है। ऑप्शन में हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये वाला तो हो गया था, ये वाला QUESTION है, ऑप्शन में हो जाएगा, नहीं ये भी हो गया था, आ, ये वाला QUESTION है, ऑप्शन में हो जाएगा हमारा e to the power two over pi, so option D हमारा करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही शानदार QUESTION है ये, देखने से लगता ही है QUESTION IIT JEE का है। आगे चलते हैं, काफी लंबा हो गया। अब क्या करते हैं, यहाँ पे दो QUESTION रह गए, ये लास्ट QUESTION है, चलिए इसको कर ही लेते हैं। सो, यहाँ पे देखिए कि function बहुत एक्सपोनेंशियल में गिवन है, ठीक है, और, अ, function का जो डोमेन है वो अलग-अलग है, दो अलग-अलग डोमेन में हमारे पास गिवन है, और ये पूछ रहा था value of b so that limit x tends to zero f x exist. तो हमें वैल्यू b की निकालनी है, यहाँ पे ए भी है और बी की है, तो QUESTION में कह रहा है b की वैल्यू क्या होगी। ओके, तो चलिए limit x tends to zero minus की बात कर लेते हैं पहले, ठीक है, जीरो माइनस की बात करेंगे, ये वाला सब आ जाएगा हमारे पास। सो ध्यान से देखेंगे, e to the power one over x plus e to the power two over x plus e to the power three over mod x है तो minus x, so minus x, क्योंकि limit x tends to zero minus ले रहे हैं हम लोग यहाँ पे। Okay, divide by a into e to the power two x plus b into e to the power three divide by mod x है तो माइनस थ्री एक्स हो जाएगा। ओके, सो थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं, e to the power minus three x common ले लेते हैं तो हमारे पास आ जाएगा ई टू दी पावर क्या आ जाएगा, यहाँ पे माइनस थ्री एक्स कॉमन ले लिया, वहाँ वन है, so, uh, e to the power minus three x common ले लिए तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा सी क्या आ जाएगा, minus e to the power, wait a minute, सी हमने function लिया है यहाँ पे x tends to zero, ये प्लस होगा not minus, minus तो ऊपर वाला होगा, सो ये प्लस होगा, इसको करेक्ट कर लेते हैं। So this is plus, so यहाँ पे ये चीज आ जाएगा plus. So we have e to the power three x plus लेंगे, ओके। सो हमारे पास आ जाएगा e to the power minus two over x, यहाँ भी प्लस कर लेंगे, ठीक है, plus e to the power क्या आ जाएगा माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस वन ओवर एक्स, तो टू प्लस एक्स हो जाएगा, प्लस वन, कलर चेंज कर दिया, आप करेक्ट कर लेना। E to the power three x common ले लेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास बच जाएगा a into e to the power one over x, two over x है तो minus one over x, okay, तभी टू ओवर एक्स होगा प्लस ये बी। अब ये कैंसिल आउट कर देते हैं, e to the power three x cancel out हो गया। So we can write further limit x tends to zero plus, क्या लिख सकते हैं, one over e to the power two x plus one over e to the power one x plus one divide by a divide by e to the power one over x plus b. अब देखिए जैसे ही हम लोग यहाँ limit x tends to zero put करेंगे तो e to the power two over zero मतलब e का पावर इनफाइनाइट, तो डिनोमिनेटर में इनफाइनाइट आ रहा है, इसका मतलब ये पूरा चीज़ क्या हो जाएगा ज़ीरो, ये भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा, ये भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा, तो बन जाएगा LIMIT पुट करने के बाद ये वन ओवर बी, ठीक है, ये वन ओवर बी बन गया, मतलब हमारा right hand limit one over b आ गया। अब बात करते हैं लेफ्ट हैंड LIMIT की नेक्स्ट स्लाइड में। So we have to find, see here limit बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, x tends to zero minus, left hand limit में x tends to zero minus, function क्या आ जाएगा e to the power minus x, question जाकर देख सकते हैं वहां पे, plus x x square minus one divide by minus x, okay, and this is to the power minus one over x. थोड़ा सा यहाँ पे हम LIMIT को सॉल्व करने के लिए, वीडियो काफ़ी लंबा हो हो चुका है तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा PERSISTENCE और पेशेंस रखिए, आपको बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा यहाँ पे। So if we assume minus x is equal to y, assume कर लेते हैं। ऐसा करने क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ भी माइनस एक्स है, यहाँ भी माइनस एक्स है, यहाँ भी माइनस एक्स है। That implies कि अगर x tends to zero minus होता है, इसका मतलब है कि y tends to zero plus होगा, ठीक है। इस LIMIT को अगर हम इस सब्सटीट्यूशन को अगर हम यूज करते हैं, so we can write here limit y tends to zero, okay, ये e to the power y हो जाएगा, ओके, प्लस ये y स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि x की जगह माइनस एक्स, एक्स के जगह अगर माइनस एक्स के जगह हम y पुट करें या x की जगह माइनस वाई पुट करें तो स्क्वायर होके ये प्लस हो जाएगा, माइनस वन डिवाइड बाई ये y, ओके, और इसका power minus one by x है तो ये वन ओवर वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे जो आने वाला है LIMIT, थोड़ा सा लुक ले लेते हैं, ये इस तरह का LIMIT आएगा, to the power one over x वाले फॉर्म को यूज करेंगे, limit f x tends to zero, इस वाले फॉर्म को यूज करेंगे। सो यहाँ से हमारा जो वैल्यू आएगा ई आएगा। तो अब क्या करना है हमें यहाँ पे, अब क्या करेंगे यहाँ पे, so we write here limit x tends to zero, we can write here e to the power y minus 1 over y plus y, okay, plus y to the power 1 over y, ये चीज आ गया हमारा। ओके, अब further we can find out, see here, ये हो जाएगा 1 over y। ओके, नाउ हमें इस LIMIT को इस फॉर्म में लेके जाना है। So we can write this as, red से लिखता हूं मैं, LIMIT x tends to, यहाँ पे y होगा, सॉरी यहाँ पे y करेक्ट कर लेंगे, y टेंड्स टू 0, क्योंकि 1 है, 1 ये हो जाएगा। function हमें डालना है तो function में हम लोग क्या डाल सकते हैं, देखिए ध्यान से, y plus e to the power y minus one divide by y, ये function, और इसमें हमने 1 ऐड किया तो हमें 1 को सब्सट्रैक्ट करना होगा, ये हमारा एफ वाई बन जाएगा, ठीक है। और चूंकि ये हमारा एफ वाई बन गया है तो 1 ओवर एफ वाई हमें करना होगा। So we can write here 1 over f y में see here y plus e to the power y, ये minus one divide by y minus one, ये इससे हमें क्या करना होगा, 1 ओवर एफ एक्स करना होगा। चूंकि हमने यहाँ पे 1 ओवर एफ एक्स किया तो इसी चीज़ से हमें मल्टीप्लाई करना होगा। चलो ग्रीन ले लेते हैं यहाँ पे या ब्लू ले लेते हैं जिससे कि आपको समझ में आए। So we have to write y plus e to the power y minus one divide by y और ये माइनस वन हो जाएगा। ओके, ये चीज़। और यहाँ पे एक चीज़ और बचा हुआ है, उसको ब्लैक से लिख रहे हैं, ये हमारा वन ओवर वाई अभी तक हम लोगों ने लिखा नहीं है, so we can write here one over y. ये हम लोगों ने ट्रांसपोजिशन किया, मतलब सब्सटीट्यूशन किया। सो, अगर आप देखेंगे इस वन ओवर वाई को यहाँ से हटा के हम लोग यहाँ पे ले आते हैं, वन ओवर वाई यहाँ पे ले आते हैं, तो ये जो टोटल function बना यहाँ से लेके वन ओवर वाई को यहाँ तक, ये बेसिकली क्या है, one plus f x one over x y tends to zero, तो that is e. So you we have limit e limit limit y tends to zero, ये टोटल पार्ट हमारा ई बन गया और ई के पावर में आ जाएगा हमारा क्या, one over y and bracket में हो जाएगा y plus e to the power y minus one divide by y. बहुत ही शानदार question है, माइनस वाई। तो बेसिकली हमें ये वाला LIMIT निकालना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड ले लेते हैं। So we have limit y tends to क्या है, जीरो, वन ओवर वाई, और क्या क्या था इसमें, वन ओवर वाई और था हमारे पास y plus e to the power y minus one. So we can write here y plus e to the power y minus one divide by y और प्लस यहाँ पे हमारा वन था, ठीक है, नहीं माइनस वन था, see here this is minus one, so we can write here minus one. ये बेसिकली ये LIMIT निकालना है और इसे हम आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए करते हैं, limit y tends to zero one over y, so we can write here y square plus e to the power y minus one minus y divide by y, simplify कर दिया। So limit y tends to zero one over y square, see here y square plus e to the power जो y होगा वो क्या होगा, one plus y plus y square divide by factorial two plus y cube divide by factorial three, इसी तरह चलता चला जाएगा, ठीक है। माइनस वन है तो माइनस वन हम लोग कर लेते हैं और साथ में माइनस वाई है तो माइनस वाई भी हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से माइनस वन वाला पार्ट माइनस वन वाला पार्ट कैंसिल हो गया, यहाँ से y वाला पार्ट और यहाँ से y वाला पार्ट कैंसिल हो गया। So limit y tends to zero one over y square, अब यहाँ से हम y square को कॉमन ले लेते हैं। सो वाई स्क्वायर अगर हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पे वन बच जाएगा, यहाँ पे वन ओवर फैक्टोरियल टू बच जाएगा और यहाँ पे y ओवर फैक्टोरियल थ्री और ये प्लस सो वन चलता चला जाएगा। Y square y square cancel हो जाएगा, LIMIT पुट करेंगे सो ये वाला पार्ट यहाँ से आगे तक जीरो हो जाएगा। So one plus one by factorial two that is one plus one by two, so this is equal to three by two, ठीक है। और ये किसका LIMIT था, हमने पहले देखा था ई टू दी पावर ये वाला LIMIT था, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर हो जाएगा जो LIMIT आएगा e to the power three by two. Option देखते हैं हमारे पास क्या है, बहुत लंबा QUESTION हो गया ये। सो ऑप्शन बी सही होगा यहाँ पे, option B is correct one. बहुत ही लेंदी QUESTION हो गया, दस बारह मिनट का हो गया, इसलिए मैंने पच्चीस मिनट का टाइम दिया टेस्ट के लिए, क्योंकि हर एक QUESTION में कुछ ना कुछ स्पेशलिटी है, स्पेशलिटी है मतलब कुछ ना कुछ स्पेशल चीज़ है, कौन से फॉर्म को यूज़ करना है, अलग-अलग डोमेन में डेफिनेशन चेंज हो जा रहा है यहाँ पे, ठीक है, मॉडुलस भी function आ रहा है। और पहले तो ये सिंपल सा QUESTION था, इजी का सा ये वाला QUESTION, ठीक है, ज़्यादा कोई था नहीं इसमें, इक्वेशन बनना था। सेकंड वाले QUESTION में हम लोगों ने ग्रेटेस्ट इंटीजर के function को डील किया बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। तीसरे QUESTION में हमने देखा कि एक्सपेंशन अगर यूज़ करते, अगर एक्सपेंशन यूज़ नहीं कर पाते तो हम लोग, अ, L-HOSPITAL RULE को कैसे यूज़ करेंगे। चौथे QUESTION में हमने देखा कि जो हमारा, अ, function है उस function को किस तरह से हम ट्रांसफॉर्म करें, राइट, लॉगरिज्म लेके लॉ-, मतलब अगर f x to the power five x है तो उस केस में हम लोग लॉगरिज्म को भी यूज़ कर सकते हैं और L-HOSPITAL RULE लगा सकते हैं। और सबसे शानदार QUESTION तो ये वाला था मेरे लिए, तो ये बहुत ही शानदार QUESTION था। तो इसमें हमने देखा कि किस तरह से हम एक्सपोनेंशियल का एल्जेब्रा करके, ठीक है, और यहाँ पे मेन चीज़ ये आ जाता है ना कि अगर limit x tends to zero करते हैं तो जनरली ये अनडिफाइंड हो जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि one divide by infinite number, so इस this is equal to zero, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। और जो स्टैंडर्ड फॉर्म है limit x tends to f x tends to zero one plus f x to the power one over f x is equal to e is, यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को बहुत ही ब्यूटीफुली तरीके से यूज किया गया है। तो आई होप ये लेक्चर आपको बहुत ही पसंद आया, पसंद आया होगा। सो प्लीज़ अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो भी बच्चे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और कंटेंट को पूरा देखें। सभी से मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ। नेक्स्ट क्लास में कुछ और अच्छे वाले QUESTION लेके हम लोग आएंगे। ये सब बहुत ही शानदार QUESTION है LIMIT का। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। यहाँ पे हमारा, अ, गिवन है वेबसाइट, that is ये हमारा वेबसाइट है। यहाँ पे आप जाके या डायरेक्ट चैनल पे जाके आप, अ, Ramanujan school of studies direct search करेंगे, अ, तो यहाँ पे निकल के आ जाएगा, अ, यूट्यूब में, तो आप वहाँ पे जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। या फिर जो, अ, लिंक है वो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो वहाँ से भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching till end, have a nice day, जय हिंद।